आज की इस लाइव ग्लास में बात करते हैं चैप्टर नमबर फाइव पावर पॉइंट 2016 पार्ट टू के बारे में प्रीवेस लाइव क्लास में मैंने डिसकस किया था पावर पॉइंट एप्लिकेशन के कुछ टॉपिक्स के बारे में तो आएए आज हुम जानेंगे आगे क कुछ टॉपिक्स के बारे में एज पार्ट टू ना दर फस्ट टॉपिक इस लोजिंग अप्रेजेंटेशन इस्टुडेंट्स अगर हम अपनी प्रेजेंटेशन को क्लोज करना चाहते हैं तो इसके निया हम क्या करेंगे इसके निया हमें कुछ स्टेप्स फॉलॉव कर द अगर हम प्रेजेंटेशन को क्लोज करना चाहते हैं तो इसके निये कुछ स्टेप्स हमें फॉलॉव करने होंगे नाओ देस्टेप वन यू कैन सी ओन दा स्क्रीन क्लिक ओन देखिए यहां माउस कर्सर की हैल्प से मैं आपको शो कर रहा हूं यह हमारा पावर पॉइंट अप्लिकेशन विंडो है और आप यहां पर देख सकते हैं इस फाइल का नेम भी यहां पर शो रहा है और यहां पर जो फाइल टैब है बितक करना होगा इसके बाद श्टेब नंबर तू जैसे इंग इस पर खिलिक करते हैं यहां पर हमें फ्लूज बटन दिखाई देता है यहां पर क्लिक करने पर क्लिक ओंड गुंडाट क्लोज उप्षीन फॉम डाफ पी वहां क्या करना होगा बच्चtered left pane, देखिए left side में है, तो left pane से हम close option पर click कर दे, ये close option हमें हादिखाई दे रहा है, इस पर हमें click करना होगा, if you have not saved the presentation, in case, अगर आपने अपनी presentation को save नहीं किया है, तो उस condition में powerpoint display a message box and will be asked, want to save your change to presentation, तो यानि कि it means, अगर आपने अपनी presentation को save नहीं किया है, तो powerpoint आपको एक message box display कराता है, और उसमें आप से पुछा जाएगा, कि क्या आप अपनी presentation में कुछ changes करके, उसे save करना चाहते हैं, तो जो भी changes किये हैं, क्या उन्हें आप सेव करना चाहते हैं या नहीं, इससे regarding आपको एक message मिलेगा, देखिए यहां स्क्रीन पर आप देख सकते हैं, Microsoft PowerPoint, want to save your changes to clean city, clean city.ptx, it means, हमारी जो powerpoint की application की जो file है, जो हमने यहां पर presentation के निया file create की हुई है, इसमें हमारी इस file का name, इसकी extension के साथ में यहां पर show हो रहा है, और हमारे आगे three options हैं हैं, save, don't save and cancer, तो जो भी हमें according to our choice, जो भी हमें सही लगता है, हमें इस option पर click करना होगा, अगर मान लीजिए हमारे काम का नहीं है यह जो file है, तो हम don't save पर click करेंगे, और अगर हमारा जो किया हुआ वर्थ हैस में, वो हमारे काम का है, हमारे काम आने वाला है, तो हम उसे file को save button पर click करके save कर देंगे, step number three यही है, click on save button if you want to save the presentation, अगर आप अपनी presentation को save करना चाहते हैं, तो आपको save button पर click करना होगा, ऐसा करने से क्या होगा, power point closes the currently open presentation, पावर पॉइंट जो भी आपकी करेंटी open presentation है, उसको close कर देंगे, तो देखिए, अभी हमने सीखा कि power point में अपनी presentation को कैसे close किया जाता है, अब हमारा next topic है, exiting power point, power point से ही अगर हमें exit होना हो, तो कैसे, exit का mean क्या होता है, exit का meaning है, बाहर निकलना, to exit power point, click on the close button in the title bar, अगर हम power point से exit होना चाहते हैं, तो इसके निये हमें title bar पर दिये हुए close button पर click करना है, देखिए ये जो आपको मैं show कर रहा हूँ, mouse cursor की help से, एक cross का symbol है और ये आपको symbol मैंता है, ठीक, इस जगह पर, आप यहां पर, ये title bar पर, top right side में देख सकते हैं, इस option पर click करने पर, क्या होगा, कि आप power point से ही directly exit हो जाएंगे, to exit power point, click on the close button in the title bar, as I show you on the screen, now the next topic is creating a new presentation, अगर हमें एक नई presentation को create करना है, तो कैसे करेंगे, a presentation is made up of a series of slides, a single way of presentation is called a slide, students, एक presentation slides की series से मिल कर वनी भी होती है, slides क्या होती है, slides होती है, just like as our notebook pages, जैसे हमारे notebook में जो pages होते हैं, उन पर work करते हैं, one page पर work करने पर जब वो फिल हो जाता है completely, तो हम next page का use करते हैं, तो इसी तरह यहां पर भी, हम notebook pages की तरह slides का use करते हैं, a slide complete होने पर हम next slide का use करते हैं, one by one इस तरह से हम according to our needs, यहां पर multiple slides का use करके, एक presentation create कराते हैं A slide can have text, animation, videos, sound effects, voice over एक slide में क्या-क्या हो सकता है Text हो सकता है, देखिए सभी text है जो यहाँ पर लिखा हुआ है Animation, animation आप देख रहे हैं जैसे मैं अपनी slide को run करा रहा हूं यहाँ पर, videos, आप यहाँ पर video को भी add करा सकते हैं Sound effects, आप sound effects भी तरह तरह के हाँ पर available है उन्हें set कर सकते हैं And voice over और आप audio यानि की voice को भी हाँ पर set कर सकते हैं Video, voice, आप जो भी चाहें When many slides are run together, one after the other जब कई सारी slides run होती हैं एक साथ, एक के बादे It is called a slideshow, तो उसे slideshow का हज़त When you start powerpoint, the program automatically starts a new presentation for you And calls it presentation one तो जब भी आप powerpoint को start करते हैं तो यह program जा करता है Automatically एक new presentation start कर देता है आपके रिए और यह presentation one के नेम से आपको suggested file name के form में आपको देता है कि आप इस पर work कर सकते हैं देखिए यहाँ पर आप screen पर देख सकते हैं यह shapes feature है यहाँ से आप shapes insert करा सकते हैं To create a new presentation follow these steps Students अगर आप एक नई presentation create करना चाहते हैं तो इसके निये आपको कुछ steps follow करने होंगे Step one is file Click on the file tab यानि कि आपको यहाँ पर title बार से file tab पर click करना होगा Then step number two Click on blank presentation in the back stage view आपको blank presentation देखिए यहाँ पर लिखा हुआ है मैं आपको mouse cursor की help से हाईलाइट कर रहा हूँ यह आप देख सकते हैं तो blank presentation पर आपको click करना होगा और यह backstage view पहलाता है यहाँ आप देख रहे हैं इसे backstage view पहा जाता है तो यहाँ से हम blank presentation पर click कर देंगे और जैसे ही हम इस पर click करते हैं अन्यू presentation opens with a blank slide एक नई presentation आपके सामें open हो जाती है जो की एक blank slide के साथ में आप स्क्रीन पर देख सकते हैं अब हम बात करते हैं क्रिएटिंग दा टाइटल स्लाइट अगर हम टाइटल स्लाइट को पीड करना चाहते हैं तो कैसे करें वेनेवर यू स्टार्ट यूर प्रेजेंटेशन जब कभी आप अपनी प्रेजेंटेशन को स्टार्ट करते हैं सबसे पहली स्लाइट ओपन होती है उसे टाइटल स्लाइट के नाम से जाता है मैं अटाइटल स्लाइट एसटीं और शांवर यहां पर टाइटल श्राइट यहांपर यहां पर दिस्प्ले होती है और text placeholder आपको देखने को जिछता है अपकर text को type किया जा सकता है मैंने आपको दिखाया यहां पर लिखा हुआ है देखिए स्प्रीन पर मैं हाइलाइट करते हैं और टेक्स एड़ करके अपने टाइटल का नेम आपर कैसे हम एंटर करते हैं एंटर इसके बारे में हम जानेंगे अगर हम टाइटल टेक्स पेल्टर के अंदर टाइक्स को एंटर करना चाहते हैं तो इसके नहीं कुछ की स्टैप्स हमें करने होंगे इस पॉक्स के अंदर किलिक करना होगा जैसे ही हम क्लिक करते हैं तो स्टुडेंट्स हमारे सामने इस तरह से एक करसर दिखाई देगा टाइप यूर टैक्स इन प्लेस मुंडर पॉक्स अब जो भी हमें टैक्स टाइप करना है अपनी प्रिजेंटेशन का टाइटल देने के नहीं है जो फर्स्ट स्लाइड ओफियस में हम टाइडल नेम देते हैं तो जो भी हमें यहां पर टाइटल रखना है वो टैक्स हम यहां पर टाइप करेंगे फर एक्जाम्पल इंदा इमेज the text entered is green city clean city आप यहां देख सकते हैं इस image में यह जो सामने आपके available है यहां पर जो text enter किया गया है यह text आपके सामने लिखा गया है green city clean city यह एक example है students आप अपनी choice के according अपनी need के according यहां पर जो भी presentation बना रहे हैं उसका title type करके यहां पर set कर सकते हैं the title text display in the title text place hooter and in the slides tab यहां पर आप देखेंगे कि जो title text है वो आपको title text place hooter में भी दिखेगा और slides tab में भी आपको देखने को मिलेगा यहां पर भी मैंने आप सभी को topics explain किये हैं अच्छे से समझ लिए होंगे और अगर फिल्पी किसी को कोई डाउट हो या किसी को कोई query हो तो आप मुझे किसी भी समय कॉल करके पूप सकते हैं thank you students thank you so much all the best do practice at your home on your computer once again